हम आपको यहाँ बता रहे हैं कि आप iOS 16 में कैसे बैटरी परसेंटेज शो कर सकते हैं। आईफोन पर मिलने वाले बैटरी परसेंटेज इंडिकेटर दरअसल कोई नई सुविधा नहीं है। आईफोन में पहले ये सुविधा दी जाती थी। हालांकि आईफोन 10 की शुरुआत के साथ एपल ने डिस्प्ले के टॉप पर से ये सुविधा रिमूव कर दी थी। इसकी वजह से डिस्प्ले के टॉप पर सीमित रियल एस्टेट का होना था। अब new iOS 16 update roll out होने के साथ एपल ने आईफोन्स पर बैटरी परसेंटेज इंडिकेटर को फिर से शुरू कर दिया है। इस बार परसेंटेज इंडिकेटर बैटरी आइकन के अंदर है। अगर आपके पास iOS 16.1 या नए संस्करण पर चलने वाला लेटेस्ट आईफोन है तो हम यहाँ पर आपको बताएंगे कि कैसे iOS 16 में आप बैटरी परसेंटेज शो कर सकते हैं। सबसे पहले कंफर्म कीजिए कि आपका आईफोन का ऑपरेटिंग सिस्टम iOS 16.1 या नए संस्करण पर अपडेटेड है। आईफोन के इस नए अपडेट की सुविधा बिना नॉच वाले आईफोन SE 2022, notch वाले आईफोन और यहां तक कि डायनामिक आइलैंड वाले आईफोन 14 प्रो सहित सभी आईफोन के साथ मिल रही है। आइए इसे इनेबल करने का प्रोसेस जानते हैं। आपने आईफोन को अनलॉक करिए, इसके बाद सेटिंग्स में जाइए, यहाँ बैटरी पर क्लिक करिए, बैटरी परसेंटेज इंडिकेटर को इनेबल कर दीजिए। अब इसी तरह से बैटरी परसेंटेज इंडिकेटर को डिसेबल भी किया जा सकता है। आपको बता दें कि न्यू iOS update के साथ बैटरी इंडिकेटर बैटरी परसेंटेज के आधार पर रंग भी बदलता है। जब आईफोन चार्ज हो रहा होगा तो बैटरी इंडिकेटर का रंग हरा होगा। जब बैटरी 100% से 21% पर होगी तो बैटरी इंडिकेटर सफ़ेद रंग का शो होता है। इसी तरह जब आईफोन बैटरी सेवर मोड में होता है तो बैटरी इंडिकेटर येलो रंग का होता है और लास्ट में जब बैटरी का प्रतिशत 10% से कम होगा तो इंडिकेटर लाल हो जाता है।